हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग ICSE board standard 6th Majhi Marathi का लेसन नंबर 7 कर्मयोगी, इसका एक्सप्लेनेशन स्टडी करेंगे। कर्मयोगी यानी अपने काम से भगवान को पाने की कोशिश करने वाला। तो इस लेसन में लेखक ने तीन भाइयों के एग्जाम्पल से ये समझाया है कि किसी भी काम की वैल्यू उस काम करने के पीछे जो मकसद है, इंटेंशन है, उससे लगाई जाती है। तो हम लोग रीड करते हैं। तीन सखे भाऊ एका मंदिराचे बांधकाम चालू असता तिथे रोजदारीवर काम करत होते। तीन सगे भाई एक मंदिर का बांधकाम चल रहा था, उस वक्त वहां पर रोजगारी पर काम कर रहे थे। रस्त्याने जाणाऱ्या एका साधूने त्यांच्यापैकी एकाला जवळ बोलावून विचारले। रस्ते से जाने वाले एक साधु ने उनमें से एक को जवळ नजदीक बुलाकर पूछा, तू या ठिकाणी का काम करतोस? तू इस जगह क्यों काम कर रहा है? तो म्हणाला, उसने कहा, हे देऊळ बांधणारा शेठ माझ्या चांगल्या ओळखीचा आहे। ये देऊळ यानी ये मंदिर बनाने वाला जो सेठ है वो मेजे, मेरे अच्छे पहचान का है, ओळखीचा है, जान पहचान का है। त्याने मला गवंडी म्हणून कामावर बोलवले। उसने मुझे गवंडी के तौर पर, गवंडी यानी बांधकाम करने वाला जो ईंट का काम करता है, मजदूर के तौर पर मुझे यहां बुलाया। त्याचा शब्द मोडवेना म्हणून आलो। तो उसका शब्द मोडवेना यानी उसकी बात जाया ना जाए, बड़ा आदमी है तो उसकी बात रखने के लिए मैं यहां आ गया। माझे दोन धाकटे भाऊही या ठिकाणी रोजदारीवर काम करीत आहेत। मेरे दो छोटे भाई, धाकटे यानी छोटे भाई भी इसी मंदिर में मजदूरी के तौर पर काम कर रहे हैं। मग त्या साधूने त्याच्या दोन भावांपैकी एका भावाला बोलवून त्यालाही तोच प्रश्न केला असता तो म्हणाला। फिर उस साधु ने उसके दो भाइयों में से एक भाई को बुलाकर उससे भी वही सवाल किया तो उसने कहा, पोट भरायचे दुसरे साधनच नसल्यामुळे, पेट भरने का दूसरा कोई साधन जरिया नहीं होने की वजह से, वह मजूरी ही बरी मिळत असल्याने और मजदूरी भी अच्छी मिलती है इस वजह से गवंडी काम करणाऱ्या माझ्या मोठ्या भावाचा मदतनीस म्हणून मी इथे काम करीत आहे। तो गवंडी काम करने वाले यानी बांधकाम करने वाले मेरे बड़े भाई के मदतनीस यानी हेल्पर के तौर पर मैं यहाँ काम कर रहा हूं। त्यानंतर उरलेल्या तिसऱ्या भावाला बोलावून त्या साधूने त्यालाही तेच प्रश्न केला असता तो म्हणाला। उसके बाद उरलेला यानी बचा हुआ तीसरे भाई को बुलाकर भी साधु ने उससे भी वही सवाल किया तो उसने जवाब दिया, मी सुतारकामात चांगला कुशल असल्याने मला इथल्यापेक्षाही अधिक रोजदारीवर कुठे ना कुठे बोलावले जातेच। मैं सुतार काम, सुतार काम यानी कारपेंटर, जो लकड़े का काम करता है, फर्नीचर बनाता है, तो सुतार काम में मैं बहुत चांगला कुशल यानी बहुत एक्सपर्ट होने की वजह से मला इथल्यापेक्षाही अधिक रोजदारीवर, मुझे यहां से कुठे ना कुठे बोलावले जातेच जाते। तो मुझे कहीं ना कहीं तो बुलाया जाता ही, इससे भी ज्यादा पगार पर, क्योंकि बहुत एक्सपर्ट मैं सुतार हूं। पण मी विचार केला की आप, पण मी विचार केला की आपल्यासारख्या सामान्य परिस्थितीतील कारागिराला काही आयुष्यात एखादे देऊळ बांधता येणार नाही। तो फिर मैंने सोचा कि मेरे जैसे एक सामान्य परिस्थिति, एक नॉर्मल इंसान, कारागिराला, एक नॉर्मल सरकमस्टेंस में काम करने वाले कारागिर को काही आयुष्यात, आयुष्य जिंदगी भर, जीवन में एखादे देऊळ बांधता येणार नाही। अगर पूरी जिंदगी भी मेहनत करके कमाऊं तो इतना पैसा तो मेरे पास नहीं होगा कि मैं खुद से एक मंदिर बना दूं। देऊळ यानी मंदिर। तेव्हा निदान गावातील एक धनिक व उदार सेठ ते उभारीत असता तो कम से कम, निदान कम से कम गावातील एक धनिक, गांव का एक धनिक यानी पैसे वाला, व उदार और बड़े दिल वाला, इतना पैसा खर्चा कर रहा है मंदिर बनाने, ऐसा सेठ वो बना रहा है, उभारीत असता जब उसका कंस्ट्रक्शन कर रहा है, त्याच्या उभारणीला आपला सुतार म्हणून तरी हातभार लागावा। तो उस कंस्ट्रक्शन में कम से कम मेरा एक सुतार के तौर पर कुछ हातभार लग जावे, यानी उसमें कुछ मेरी मदद हो जाए मेरी वजह से। केवळ याच इच्छेने मी हे काहीशी कमी रोजदारीचे काम पत्करले। सिर्फ इसी इच्छा से मैंने ये कुछ कम रोजदारी पर ये काम पत्करले, यानी एक्सेप्ट किया, मैं कर रहा हूं। आज हे काम करताना मला जे समाधान मिळत आहे त्याला तुलना नहीं। तो आज ये काम करते हुए मुझे जो समाधान, सेटिस्फैक्शन मन में मिल रहा है उसकी कोई कंपैरिजन नहीं है। तुलना, कंपैरिजन, यानी इससे ज्यादा पैसे पर भी अगर मैं कहीं काम करता तो मेरे मन में वो समाधान नहीं मिलता जो ये मेरी दिल की इच्छा इस काम करने से पूरी हो रही है कि मैं खुद तो मंदिर नहीं बना सकता, लेकिन किसी और को, कोई और उस मंदिर को बना रहा है तो उसमें मेरी कुछ मदद हो जाए। तो इस सब चीज से हमको क्या समझ में आता है कि actions are based on intentions, आपकी नीयत के मुताबिक आपके काम का महत्व है। तो ये तीसरे भाई की नीयत सबसे अच्छी थी, तो यही सबसे बड़ा कर्मयोगी है।